आज हम बात करने वाले हैं इस audio amplifier module के बाहरे में जो के एक class D amplifier है जिसका model है HW404 और यह actually है एक stereo amplifier और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं left and right channels के लिए output है speakers के लिए और इस पे हम as per the data sheet of the IC which is used in this class D amplifier हम इसके साथ 30 plus 30 watts के जो speakers है वो easily चला सकते हैं ठीक है और चोटा सा ही आप देख सकते हैं heat sink इसके ओपर लगावा बिल्कुल tiny सा यह board है आप यह देख से तो यहाँ से आपको idea हो गया होगा कि यह कितना चोटा सा board है जो कि हमें 60 watts rms in total जो है वो provide करेगा सो यह है जी हमारे input left and right channels के लिए audio input और यह है जी हमारी power input ground and vcc यहाँ से हमने इसको power provide करनी है और जो voltage है safe operating voltage जो है इसकी that is from 8 to 24 volts आट से लेके 24 volts के बीच में हम इसको जो है वो use कर सकते हैं अभी मैं क्या करूंगा कि इसके total connections करके speakers वगारा इसके साथ attach करके फिर इसका हम जो sound check है वो करते हैं कि हम इसका sound जो है वो में कैसा मिलता है और किस तरह कहामें इसके साथ punch मिलता है so let's see all right guys तो यहां पर voltage हमने around 12 volts सी हम इसको set करते हैं भी फिलाल voltage range वगर हम check कर लेंगे so 12.6 हमने यहां पर voltage set की भी है और अभी हम जो है वो इसको on करके check करते हैं ठीक है अपनी power supply कैसे okay यह मैंने यहां पर अभी power supply के साथ इसको लगा दिया है अभी audio source इसको हमने provide नहीं की पहले हम इसको जड़ा चेक कर लेते हैं on करके तो यह आप देख सकते हैं जी यहां पर हमारा जो amplifier है यह on हो गया और noise तो होती ही नहीं है ना class जी amplifier के अंदर कुछ भी नहीं हारा speakers के अंदर इस वक्त थीक है तो अभी मैं क्या करूंगा कि इसके साथ Bluetooth जो हमारा कनेक्टर है वो लगाता हूं उसके साथ okay so यह बला हमारे पास Bluetooth डिवाइस है इसका कनेक्टर यहां पर हमारे पास 3.5 mm का यह मैं लगाता हूं उसके साथ okay यह लग गया इसको मैं on करता हूं अभी तो यह अभी पूरे के पुरा सिस्टम हमारा इस बिल्कुल रेडी है अभी इसको मुजिक इंपुर हम देते हैं और फिर उसका हम प्रॉपरली जो साउंड है वो चेक करते हैं करते हैं इस वक्त यह 12.5 वोल्ड के रांड चल रहा है ठीक है और एमपेर्स आपने देखे इसके वइन एंपेर से ओपर कंजम्चन यह नहीं कर रहा है यह 5 एमपेर्स की पारस अप्लाय है बट इसको यह वइन एमपेर से ओपर कंजूम नहीं कर रहा ठीक है तो अभी मैं साउंड जड़ा इंक्रीज करता हूं और वोल्टेज जो है इसके हम क्योंकि एस पर देटाशीट आफ दिस सर्किट वोल्टेज जो है वो चॉविस वोल्ट्स तक हम इसकी लेकर जा सकते हैं तो हम चेक करते हैं कि इसके अप्पेर्स के अफ़र को फरक पड़ता है या नहीं फुल वोलिम और 24 वोल्ट्स के पर कि ऑा जायब कि आए पाद data के पुमरे लाभ है इज ता गिरण मेंग जलीर जा Ginger के जब हैं, कर राम है... जी तो गज़ आपने देखा 24 वोल्ट्स करने से भी एमपेर्स के ओपर को खास फरक नहीं पड़ा और कंजम्शन भी आपने देख लिए यह फुल वॉल्यूम के ओपर एमपेर्स की यह कंजम्शन है बट इसमें एक और भी बहुत बड़ा रीजन है वो यह है कि हम इसको विदाउट एनी प्री अम्प्लिफार यूज़ करें मतलब कि इसके साथ हमने कोई भी प्री अम्प्लिफार इस वक्त यूज़ नहीं किया हुआ तो मैक्सिमम जो पावर है वो अम्प्लिफार की तब ही पता चलती है जब उसको हम प्री अम्प्लिफार के साथ जो अच्छा P Amplifier होता है, जो की Operation Amplifier Based होता है, उसके जाथ हम यूज़ करते हैं अभी हमने डिरेक्टली इसको Bluetooth के साथ लगाया है था ये complete review था इस kit के बारे में और मुझे इसका sound काफी ज़दा अच्छा लगा है बहुत ज़दा clear sound है और ये आप किसी भी एक जो medium range का system होता है उसके साथ आप use कर सकते हैं और 30 प्लस 30 तो नहीं बट मुझे ये 15 प्लस 15 watts जो है वो per channel मतलब के लग रहे थे क्योंगे ये जो आप ये देख रहे हैं मेरे पास ये जो subwoofers लगे मैं का जो है वो मज़ा आया है और अच्छा system है ये so उमीद कर तो आपको वीडियो पसांद आई होगी अगर आपका कोई भी question है तो आप comments में पूछ सकते हैं so see you in the next video thanks for watching